Class 12, Chapter 13, Probability, Miscellaneous Exercise, Question No. 9 काफी अच्छा सम है, काफी आसानी से सोल हो जाएगा An experiment succeeds twice, as often, as it fails एक experiment की जो success होना है वो twice है, दुगना है, फेल होने की जगे तो आप यहाँ पे let कर लो, हमने let करा है कि जो fail होना है जिसे हम failure कहते हैं Q, वो मैंने माना है X तो जिसे हम success बोलते हैं P, वो क्या आएगा, double आएगा भाई 2X आजाएगा, बात समझ रही हो, अच्छा एक दूसरी बात समझो आप, यहाँ पर, हमें पता है we know, हम जानते हैं, P plus Q, किसी भी experiment में success और failure, दोनों के दोनों plus होके किस के बरावर होते हैं 1 के बरावर, तो हमारे पास क्या आजाएगा, 2X plus X equal to 1 तो brother मेरे पास finally क्या आजाएगा, 3X equal to 1 and X equal to मेरे पास कितना आजाएगा इस तरह से, X equal to आजाएगा 1 by 3 और X कौन था, X था मेरे पास Q, यानि Q कितना आजाएगा है, 1 by 3 और यह मेरे पास कितना आजाएगा, 2 by 3 बात समझे, तो मेरे पास success और जो failure है, दोनों के दोनों निकल चुके अब इसने का है, find the probability that in the next 6 trail, तो 6N बराबर 12 हमारे पास 6 हैं, there will be at least कम से कम 4 success आजाएगा तो 4 success आने की जो probability है, वो आप किस तरह से निकालेंगे, आपको निकालनी है, probability at least कम से कम 4 success की 4 successes तो आई जाएगा इसका मतलब ब्रदर, 4 आजाएगे तो अच्छी बात, 5 भी आजाएगे तो और अच्छी बात, कम से कम 4 आजाएगे, है ना, और 6 के 6 आजाएगे तो बहुत बढ़ी है बात फिर उसके बाद, दुबारे से 6 मैं से कितना, 5, 5 success, success कितनी है आपकी, success है 2 upon 3, वा निचे यह सर 5 और failure कितना है, 1 upon 3, वा निचे 6 माइनस 1 और similarly, हमारे पास कितना आएगा, success, 6 मैं से 6 आजाएगे तो और अच्छी बात, और 2 upon 3, और यहाँ पर आपके पास कितना आएगा, 6 का 6, और 1 upon 3, और यहाँ पर आएगा, 6 माइनस 6, ठीके, अब इसको solve कर लेते हैं, बिल्कुल आसान है इसके बाद हमारे पास, तो यहाँ पर आजाएए, 6 और 4 को जब आप लेंगे, तो यह आपके पास total option हमारे पास यह बैठ जाएगा, 6, 15 ठीके, तो इस तरह से आप इसको solve कर लेना, सारु को, यह किस तरह से solve होते हैं, factorial n करके, factorial n और factorial n, factorial n minus r, ऐसे करके तो इसको solve करना, और इसको solve करना, जब आप final इसको solve कर होगे, तो आपके पास required answer something, 31 upon 9 and 2 by 3 raised to power 4, यह required answer आजाएगा, बिल्कुल आसान है, आपके पास यहाँ पर सिर्फ और, calculation रहती है,